हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। हम कर रहे हैं haryana gk top mcq क्वेश्चनों की सीरीज, उसी सीरीज को हम आगे करते हैं। तो आज की सीरीज में भी हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपसे आगामी परीक्षा में पूछ सकते हैं। तो लास्ट तक आपने आज का सेशन देखना है और जिन्होंने पिछले सेशन नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा। कंटिन्यू अगर आप haryana gk की टॉप एमसीक्यू क्वेश्चन सीरीज करेंगे, अगर आपने ये क्वेश्चन पहले किए हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपका अच्छी तरीके से haryana gk का रिवीजन हो रहा है। अगर आप फर्स्ट टाइम भी करें तो आपके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन है, अच्छी तरीके से आपको ये क्वेश्चन याद हो जाएंगे। तो बिना देरी किए हम आज का सेशन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आता है आज के सेशन का, हरियाणा में तिलियार झील कहाँ स्थित है? बिल्कुल साधारण क्वेश्चन है भाई, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। हरियाणा के अंदर तिलियार झील कहाँ पर है? तो हमारी पीडीएफ के अंदर आंसर पहले से ठीक है, रोहतक के अंदर हरियाणा में तिलियार झील है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा हरियाणा के अंदर कुल कितने जिले हैं। एचएससी के अकॉर्डिंग आपने बताना, वैसे तो हरियाणा में अनेक जिले हैं, लेकिन एचएससी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछती है उसके अकॉर्डिंग हरियाणा में कुल कितने जिले हैं ये कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिएगा। एक क्वेश्चन और काफ़ी बार पूछा जाता है, हरियाणा की सबसे बड़ी झील का नाम क्या है? तो हरियाणा की सबसे बड़ी झील का नाम क्या है? दमदमा झील। इसको भी आपने याद करना है, हरियाणा की सबसे बड़ी झील कौन सी है? दमदमा झील। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पे, मेवात जिले का कौन सा गांव गांधी ग्राम कहलाता है? तो मेवात जिले का कौन सा गांव है जो गांधी ग्राम कहलाता है? तो वो गांव है खासेड़ा। खासेड़ा गांव को मेवात जिले का गांधी ग्राम कहलाएगा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। गांधी ग्राम कौन सा जिले के अंदर आता है? खासेड़ा गांव है, ये मेवात जिले के अंदर आता है। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, हरियाणा के किस शहर में हेरिटेज स्टीम लोकोमोटिव म्यूजियम है? तो हरियाणा के कौन से शहर में हेरिटेज स्टीम लोकोमोटिव म्यूजियम बनाया गया है? तो रेवाड़ी के अंदर। कहाँ पर बनाया गया? रेवाड़ी में बनाया गया है heritage steam locomotive museum. Next आता है आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, हरियाणा में गठित गौ सेवा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो हरियाणा के अंदर गठित गौ सेवा आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने, बहादुर सिंह, मांगेराम, इनमें से कोई नहीं, मनीराम मंगला। तो मनीराम मंगला को हरियाणा में गठित गौ सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये भी करंट का जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन, हरियाणा राज्य के भौगोलिक क्षेत्र के कितने प्रतिशत भाग पर वृक्ष आवरण है? तो हरियाणा राज्य के कितने भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत भाग पर वृक्षों का आवरण है, वृक्ष छाए हुए हैं? तो दो पॉइंट नब्बे प्रतिशत भाग पर हरियाणा के भौगोलिक क्षेत्र पर वृक्षों का आवरण है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पर, हरियाणा में हड़प्पा सभ्यता से पूर्व की सभ्यता के आभूषण और अवशेष कहाँ से मिले हैं? काफ़ी बार पूछा जाता है हरियाणा में हड़प्पा सभ्यता से पूर्व की सभ्यता के अवशेष और आभूषण जो वो कहाँ से मिले हैं? तो कुनाल से मिले हैं। कमेंट बॉक्स में आपने बताना है कुनाल कौन से जिले के अंदर आता है। तो मैं, मैं ही बता देता हूँ, कुनाल आता है हिसार में। तो आपने इसका आंसर कमेंट बॉक्स में नहीं देना है, मैंने बता दिया हिसार के अंदर आता है ये कुनाल। काफ़ी बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है हरियाणा में हड़प्पा सभ्यता से पूर्व की जो सभ्यता है उसके आभूषण और अवशेष कहाँ से मिलते हैं? कुनाल। कुनाल कहाँ पर है? हिसार के अंदर। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे, किस बौद्ध ग्रंथ ने हरियाणा के बारे में जानकारी दी है? तो कौन सा बौद्ध ग्रंथ है जो हरियाणा के बारे में जानकारी देता है? तो कौन सा बौद्ध ग्रंथ आएगा ये? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन भाई, आपसे एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है ये क्वेश्चन, तो बता दो। तो इसका राइट आंसर क्या आता है? दिव्यावदान ग्रंथ। तो दिव्यावदान ग्रंथ के अंदर क्या है? बौद्ध ग्रंथ है जो हरियाणा का जानकारी देता है। हरियाणा के कौन कौन से शहरों की जानकारी देता है ये? रोहतक और अग्रोहा। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, रोहतक और अग्रोहा की ये जानकारी देता है। कौन सा ग्रंथ देता है ये? दिव्यावदान ग्रंथ, बौद्ध ग्रंथ के अंदर ये मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपकी स्क्रीन पे, सिंधु घाटी सभ्यता के केंद्र बनावली हिसार की खोज किसने की? देखो बिल्कुल साधारण है भाई, सिंधु घाटी सभ्यता के केंद्र बनावली, बनावली कहाँ पर है? हिसार में, हमने पढ़ा है। तो इसकी खोज किसने की थी? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आर एस वशिष्ठ ने, आर एस वशिष्ठ ने इसकी खोज की है। तो आर एस वशिष्ठ ने इसकी खोज की, तो इसकी खूबियाँ भी हैं, काफ़ी बार आपसे एग्जाम में पूछा गया है। यह घग्गर नदी के किनारे है। देखो पूछा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता का केंद्र जो बनावली हिसार है वो कहाँ पर है? घग्गर नदी के किनारे। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आर एस वशिष्ठ के द्वारा इसकी खोज की गई है। और इसकी एक खास खूबी यह है, यह हड़प्पा सभ्यता की कृषि बस्ती के रूप में जाना जाता है। तो यह हड़प्पा सभ्यता की कृषि बस्ती के रूप में जाना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ना, हड़प्पा सभ्यता की कृषि बस्ती के रूप में कौन सा केंद्र जाना जाएगा? बनावली हिसार। तो ये उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आर एस वशिष्ठ के द्वारा खोजा गया था। और इसकी अनेक खूबियाँ वैसे तो यहाँ पर हल्की आकृति के मिट्टी का जो खिलौना मिला है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, हल्की आकृति का मिट्टी का खिलौना, बैलगाड़ी के पहिए के निशान यहाँ पर मिले हैं। ये बनावली हिसार के अंदर उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में आर एस वशिष्ठ के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता का एक प्रमुख केंद्र। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन था, इसको आपने अच्छी तरीके से याद करना है। तो आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन है, हरियाणा में इंडो ग्रीक सिक्के किस स्थान से मिले? तो हरियाणा में इंडो ग्रीक के सिक्के किस स्थान से मिले हैं बता दो जल्दी से। हरियाणा के अंदर इंडो ग्रीक के सिक्के किस स्थान से मिले? मैंने इसके कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं किए हैं। तो हरियाणा में इंडो ग्रीक के सिक्के कहाँ से मिले हैं? तो इंडो ग्रीक के सिक्के कहाँ से मिले हरियाणा के अंदर? हरियाणा के अंदर मिले हैं भाई इंडो ग्रीक के सिक्के खोखरा कोट। कहाँ पर है खोखरा कोट? बता दो खोखरा कोट कहाँ पर है? खोखरा कोट कहाँ पर है? कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा खोखरा कोट कहाँ पर है। खोखरा कोट कहाँ पर आएगा? रोहतक के अंदर। तो हरियाणा में इंडो ग्रीक सिक्के किस स्थान पर मिले हैं? खोखरा कोट रोहतक के अंदर। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और गुप्तकालीन के सिक्के कहाँ पर मिले हैं? गुप्तकालीन के सिक्के कहाँ पर मिलेंगे? मिताथल भिवानी के अंदर। गुप्तकालीन पूछ सकते हैं, गुप्तकालीन के जो सिक्के हैं वो कहाँ पर मिले हैं? मिताथल भिवानी। कुषाणकालीन के सिक्के कहाँ पर मिले हैं? मिताथल भिवानी। ये जो सिक्के हैं इनको आप अच्छी तरीके से याद कीजिएगा। हरियाणा के अंदर जो प्राप्त हुए इंडो ग्रीक के सिक्के खोखरा कोट रोहतक में, और गुप्तकालीन के सिक्के मिताथल भिवानी में, कुषाणकालीन के सिक्के मिताथल भिवानी के अंदर। तो मौर्यकालीन स्तंभ है, जो मौर्यकालीन पत्थर है वो कहाँ पर मिला है? हिसार के अंदर। और जो कुषाणकालीन पत्थर है, कुषाणकालीन स्तंभ है, वो कहाँ पर मिला है? रोहतक के अंदर। इनको आपने अच्छी तरीके से याद करना है। और हर्षकालीन ताम्रपात्र है जो वो कहाँ पर मिली थी? हर्षकालीन ताम्रपात्र सोनीपत के अंदर। यक्ष यक्षिणी की मूर्तियाँ कहाँ पर मिली थी? पलवल के अंदर। टकसाल हरियाणा में कहाँ प्राप्त हुआ था? अग्रोहा के अंदर। इनको आपने अच्छी तरीके से याद करना। जैन मूर्तियाँ हरियाणा में कहाँ पर मिली थी? हांसी के अंदर। इनको आपने अच्छी तरीके से याद करके जाना, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज का जो हमारा छोटा सा सेशन था ये आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हम आपके लिए ऐसे ही सेशन लेके आते रहेंगे haryana gk के रिवीजन सेशन। आप मानिएगा अगर आपने पहले अच्छी तरीके से ये क्वेश्चन किए हुए हैं टॉप एमसीक्यू haryana gk की जो हमारी सीरीज है, अगर आप फर्स्ट टाइम करें तो बहुत अच्छी बात है, फर्स्ट टाइम भी आपका अच्छा रिवीजन हो जाएगा। तो अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिस्पॉन्स कीजिएगा। तो आपका एक रिस्पॉन्स हमें नेक्स्ट सेशन बनाने के लिए बहुत मोटिवेट करता है। तो तब तक दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। अगले सेशन में जल्दी मिलते हैं।